जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल maakalimaadurgashaktisamwad में स्वागत है। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो विषय ये है कि जब आप व्यापार करते हैं, आप कोई दुकान करते हैं या किसी भी प्रकार का उद्योग करते हैं, तो जब उसका बंधन हो जाता है, यानी आपका जो व्यापार होता है वो बिल्कुल चलना बंद हो जाता है। पहले आपका व्यापार चल रहा था लेकिन अचानक से चलना बंद हो जाता है, आपका व्यवसाय बिल्कुल से बंद हो जाता है। अगर आपकी कोई दुकान है, शॉप है, तो वो भी चलनी बंद हो जाती है। और आपके बराबर में बिल्कुल आपके जैसी ही शॉप होती है और उस पर बहुत ग्राहक आते हैं, लेकिन आपकी जो शॉप होती है यानी आपके जो दुकान होती है, कार्यस्थल होता है, उस पर कोई भी ग्राहक नहीं आता। जबकि आपने भी वही दुकान की है, वही सब कुछ आपने वही मटेरियल रखा है, उसके बाद भी आपकी कोई दुकान चलती नहीं है। आप सुबह शाम बैठे रहते हैं, कई बार ऐसा भी होता है कि आपकी बोनी भी नहीं होती, या आप कोई व्यापार करते हैं या कोई व्यवसाय करते हैं तो वो भी अचानक से चलता हुआ बंद हो जाता है, जबकि आपके बराबर में कोई दूसरी फैक्ट्री है आपके ही जैसा, वो बराबर चलती रहती है। तो इसके बहुत सारे कारण होते हैं। अगर आपके साथ ये परिस्थिति है तो इसका अर्थ यह है कि आपका व्यापार बाँध दिया गया है, उसका बंधन हो चुका है। तो बंधन कई प्रकार से होता है, कई तरीकों से बंधन होता है, और कई बार हम आपको जो मुख्य रूप से बताएँगे, आपको चार ऐसे कारण बताएँगे जिस कारण से आपका व्यापार चलना बंद हो जाता है। वो चार कारण कौन से हैं? सबसे पहले एक मुख्य कारण जो हम आपको बताएँगे, वो कारण हम आपको वीडियो के अंत में बताएँगे। पहले आपको कुछ सामान्य कारण हम बताते हैं जिस कारण से आपका व्यापार चलना बंद हो जाता है। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण कारण तो अलग होता है, लेकिन जो सामान्य कारण होते हैं वो अलग होते हैं। देखिए, कई बार ऐसा होता है हमारे घर में कोई ऐसी पुण्य आत्मा होती है, यानी हमारे घर में, हमारे परिवार में एक व्यक्ति ऐसा होता है जो पुण्य आत्मा होती है, और पुण्य आत्मा होने के कारण उसके तप में वो बल होता है या उसके कर्मों में इतना बल होता है कि हमारे घर में धन धान्य की वृद्धि होती रहती है और हमारे घर में सभी प्रकार की सुख संपत्ति होती है। लेकिन जब अचानक से उस व्यक्ति की, वो हमारा कोई बड़ा व्यक्ति हो सकता है, बुजुर्ग व्यक्ति हो सकता है, और जब उसकी मृत्यु हो जाती है तो ऐसी परिस्थिति में भी हमारा परिवार चलना बंद, सॉरी, व्यापार चलना बंद हो जाता है और हमारा कार्य जो धंधा होता है वो बिल्कुल ठप हो जाता है। क्योंकि जो आपका व्यापार चलता था या आपका व्यवसाय चलता था वो उस पुण्य आत्मा के कर्मों के कारण चलता था, यानी उसके कर्म इतने अच्छे थे, उस आपके घर में जो भी रोटी थी, पानी था या धन संपत्ति थी, जो भी था वो उसी के भाग्य का था। और जब वो इस संसार से विदा हो जाता है तो आपका व्यवसाय चलना बंद हो जाता है और आपकी वही परिस्थिति, यानी आप परेशान हो जाते हैं, आपके घर में कुछ भी नहीं रहता है। और धीरे धीरे करके जो भी आपके घर में होता है वो धीरे धीरे करके जाने लगता है, यानी उसके भाग्य का जो होता है वो उसके जाने के बाद धीरे धीरे करके आपके घर से जाने लगता है। एक तो कारण ये होता है।
दूसरा कारण क्या होता है? आपके घर में किसी ऐसी आत्मा का जन्म होता है जो अभागी है, यानी उसके भाग्य में अगर कुछ नहीं है, वो भाग्यहीन बच्चा है और उसका जन्म आपके घर में होता है तो ऐसी परिस्थिति में भी आपका व्यवसाय चलना बंद हो जाता है, अचानक से आपका कार्य धंधा ठप हो जाता है, क्योंकि उसके भाग्य में कुछ नहीं होता। तो इस कारण से वो आपको भी दरिद्र बना देता है, आपके घर से जो भी धन संपदा होती है वो धीरे धीरे करके जाने लगती है और आप कंगाल हो जाते हैं, क्योंकि वो भाग्यहीन है, उसके भाग्य में कुछ नहीं है तो वो आपकी ना तो कोई संपत्ति को प्राप्त कर सकता है और ना ही आपके धन को प्राप्त कर सकता है। तो ऐसी परिस्थिति में भी आपका व्यवसाय चलना बंद हो जाता है, आपका काम धंधा ठप हो जाता है। एक ये कारण होता है। तीसरा कारण होता है कि जो आपके घर के पितृ होते हैं, अगर वो आपसे नाराज़ हो जाते हैं, यानी जो पितृ हैं आपके आपके पूर्वज हैं, अगर वो आपसे नाराज़ हो जाते हैं तो ऐसी परिस्थिति में भी आपका कार्य धंधा बिल्कुल बंद हो जाता है। आपके घर में कोई भी बरकत नहीं रहती। अगर पैसा आता भी है तो पैसा जो कहती हो चला जाता है, उस पैसे का आपको कोई लाभ नहीं मिलता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारण होता है जिस कारण से आपका कार्य धंधा बिल्कुल बंद हो जाता है, आपका व्यापार बिल्कुल बंद हो जाता है, यानी उसका एक तरीके से कह सकते हैं बंधन हो जाता है। तो इन्हीं कारणों से भी आपके व्यापार का, आपकी दुकान का बंधन हो जाता है। अब आप बात करते हैं वो महत्वपूर्ण कारण जिस कारण से आपके दुकान का, व्यापार का बंधन हो जाता है। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण कारण होता है तंत्र के द्वारा, यानी तंत्र के द्वारा आपके कार्य को बंद कर दिया जाता है। आपकी अगर फैक्ट्री है, अगर आपकी दुकान है, या आप कोई रेड़ा चलाते हैं, या आप कोई ठेला लगाते हैं, आपका एक निश्चित स्थान है जिस पर आप बैठते हैं, अगर आप छोटा मोटा रोजगार भी करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है, आप जो ठेला लगाते हैं या दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं या कोई ठिया भी लगाते हैं तो वो चलना बंद हो जाता है। आप जैसे आते हैं सुबह के समय पर और शाम को वैसे ही चले जाते हैं, आपको ना तो कोई भी लाभ होता है, ना ही आपकी किसी प्रकार की आमदनी होती है। तो ऐसी परिस्थिति में ये होता है कि आपके ऊपर यानी आपके व्यापार को तंत्र के माध्यम से बंद कर दिया जाता है। तो तंत्र आपके ऊपर किया जाता है। तंत्र कई तरीके से किया जाता है। जैसे आपकी दुकान है, अगर आप वहाँ पर आते हैं, आपको कभी वहाँ पर उड़द के दाने मिलते हैं, या आपको नींबू कटा हुआ मिलता है, या कुमकुम और उपला कोई रखा हुआ है, उड़द के दाने रखे हुए हैं, वो आपको मिलता है, या किसी ने <clears throat> कीलें रखी हुई हैं, या फिर तंत्र की कोई भी वस्तु वहाँ पर रखी गई है, या जहाँ पर आप ठेला लगाते हैं, कुछ व्यक्ति ठेला लगाते हैं, एक निश्चित स्थान पर ठेला लगाते हैं, तो कई बार जहाँ पर कच्ची भूमि होती है तो उस कच्ची भूमि के अंदर तंत्र का सामान गाड़ दिया जाता है। यानी जो भूमि होती है उसके, उसका जो एक निश्चित क्षेत्र होता है, उस निश्चित क्षेत्र का बंधन कर दिया जाता है।
तो आप जो भूमि होती है उसके अंदर तंत्र की चीज़ें गाड़ दी जाती हैं, अभिमंत्रित करके, जैसे नींबू गाड़ दिया जाता है या कीले गाड़ दी जाती हैं या उड़द के दाने डाल दिए जाते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में वहाँ पर जब आप रेड़ा लगाएँगे, ठेला लगाएँगे तो वो स्थान का बंधन हो जाएगा। तो वहाँ पर जब आप ठेला लगाएँगे, क्योंकि आपको ज्ञात नहीं होगा, तो आपको ये नहीं पता चल पाएगा कि मेरा ये जो ठिया है ये क्यों नहीं चल रहा है। बस वहाँ पर बंधन हो जाएगा और आपके पास ग्राहक आने बंद हो जाएँगे और आपका माल जो कहते हो रखा रहेगा। दूसरी बात, जो दुकान करते हैं उनके दुकान के बाहर में भी तंत्र कर दिया जाता है। उनके दुकान के बाहर अलग अलग तरह की चीज़ें रखी जाती है, तंत्र का सामान रखा जाता है, तो वहाँ पर भी इस तंत्र के माध्यम से बंधन कर दिया जाता है। आपकी फैक्ट्री है तो फैक्ट्री के बाहर भी आपको अगर नींबू कटा हुआ मिलता है या कोई दिया जला हुआ मिलता है, उड़द के दाने मिलते हैं, बाल मिलते हैं, कीले मिलती हैं, या आपकी फैक्ट्री के बाहर कोई ऐसी जगह है जहाँ पर कोई चीज़ गाड़ी जाती है, जा सकती है, तो वो चीज़ तंत्र की चीज़ वहाँ पर गाड़ दी जाती है। तो इसके द्वारा आपके कार्य का, आपके उद्योग धंधे का बंधन कर दिया जाता है। और जब उसको बांध दिया जाता है तो आप कितनी भी कोशिश कर लें, वो व्यापार बिल्कुल भी चलता नहीं है। उससे आपको धन लाभ नहीं होता है, आपके घर में एक रुपया भी नहीं आता है। तो वो बंधन होता है जिसके कारण आपका व्यापार बिल्कुल नहीं चलता है और आप फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं। तो जो बंधन किया जाता है उस बंधन को खुलवाना पड़ता है, उसके उपाय होते हैं, बंधन को खोलने के उपाय करने पड़ते हैं, तभी जा कर के आपका व्यापार चलना प्रारंभ होता है। अगर आप उसका उपाय नहीं करते हैं तो पूरा जीवन भी क्यों ना बीत जाए, आप ऐसे के ऐसे ही रहेंगे, आपका व्यापार धंधा बिल्कुल नहीं चलेगा। तो मित्रों, ये चार कारण हमने आपको बताए हैं जिस कारण से आपका व्यापार, आपकी दुकान, आपकी रेड़ी, ठिया जो भी आप लगाते हैं वो नहीं चलता है। तो बंधन के कारण ही ये सब कार्य होते हैं और इसको बंधन ही बोला जाता है। अगर बंधन किया गया है तो बंधन को खुलवाएं किसी अच्छे भगत से मिल करके, और अपनी दुकान का जब आपका बंधन खुल जाएगा तो आपकी दुकान चलने लगेगी। जैसे आपके पड़ोसी की दुकान चलती है तो उसी प्रकार से आपकी भी दुकान चलनी प्रारंभ हो जाएगी। मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।